Hello my dear students, class four के हिंदी स्टूडेंट्स, आज हम आपके इस ऑनलाइन क्लास में आपके हिंदी किताब से चैप्टर नाइन मैंने हंसना सीखा कविता के बारे में पढ़ने और समझने जा रहे हैं। यह कविता सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा लिखी गई है। जीवन में दुख और परेशानियाँ आती रहती है। सकारात्मक सोच और आशावादी दृष्टिकोण रखकर हम जीवन को सुखी बना सकते हैं। इस कविता में इसी भाव को सुंदर ढंग से व्यक्त किया गया है। तो चलो हम कविता शुरू करते हैं। मैंने हंसना सीखा है, मैं नहीं जानती रोना, बरसा करता पल पल पर मेरे जीवन में सोना। मैंने हंसना सीखा है, मैं नहीं जानती रोना, बरसा करता पल पल पर मेरे जीवन में सोना। इस इन पंक्तियों में कवित्री जी कह रही है कि मैंने हंसना सीखा है, सिर्फ हंसना सीखा जीवन में, क्योंकि मैं रोना नहीं जानती, मुझे रोना नहीं आता, क्योंकि पल पल हर एक समय हर एक पल मेरे जीवन खुशी से भरा रहता है और खुशी रहता है। सोना मतलब मतलब मेरे जीवन में सोना है, सोने के जैसा मेरे पास हमेशा खुशी रहता है और मैं हमेशा खुश रहती हूँ। दूसरी पंक्तियाँ देखते हैं। मैं अब तक ना जान पाई कैसी होती है पीड़ा, हंस हंस जीवन में कैसे करती है चिंता कीड़ा। मैं अब तक ना जान पाई कैसी होती है पीड़ा, हंस हंस जीवन में कैसे करती है चिंता कीड़ा। इन पंक्तियों में कवि जी कह कवित्री जी कह रही है, मैं अब तक जान ना पाई, मैं अभी तक नहीं जानती हूँ कि पीड़ा, दर्द और कष्ट, तकलीफ कैसा होता है जीवन में। हंस हंस जीवन में कैसे करती है चिंता कीड़ा। ये हंसती हुई जीवन में किस प्रकार से आ, चिंता का खेल होता है, खेल दिखाती है चिंता, दुख, ये मुझे नहीं पता है। जग है आसार सुनती हूँ, मुझको सुख सार दिखाता, मेरी आँखों के आगे सुख का सागर लहराता। जग है आसार सुनती हूँ, मुझको सुख सार दिखाता, मेरी आँखों के आगे सुख का सागर लहराता। इन पंक्तियों में कवि कवित्री जी कह रही है कि जग है आसार सुनती हूँ, माने मैं सुन रही हूँ कि ये जो दुनिया है ये बहुत महत्वहीन है, ठीक है, इसका यहाँ पे किसी का कुछ महत्व नहीं है, महत्वहीन है। मुझको सुख सार दिखाता है और महत्व, ये दुनिया मेरे लिए बहुत महत्वहीन है, महत्वपूर्ण नहीं लिखा हुआ, महत्वहीन है, ठीक है, जिसका कोई महत्व नहीं है, और मुझे हमेशा सुख का सागर दिखाता है। मेरी आँखों के आगे हमेशा सुख ही सुख है, मेरा मेरे जीवन में मैं हमेशा सुखी रहती हूँ, खुश रहती हूँ।
उत्साह उमंग निरंतर रहते मेरे जीवन में, उल्लास विजय का हंसता मेरे मतवाले मन में। उत्साह उमंग निरंतर रहते मेरे जीवन में, उल्लास विजय का हंसता मेरे मतवाले मन में। उत्साह और उमंग, खुशी मेरे जीवन में निरंतर मतलब लगातार रहता है। मैं हमेशा खुश रहती हूँ और कभी दुखी नहीं रहती हूँ। मेरे जीवन में हमेशा मैं खुश रहती हूँ। उल्लास यानी कि खुशी रह, खुशी का विजय मेरे जीवन में हमेशा रहता है और मेरे मतवाले मन में, मेरे खुशी मन में मेरे मैं हमेशा खुश रहती हूँ। आशा आलोकित करती मेरे जीवन को प्रतिक्षण है स्वर्ण सूत्र से वलित मेरी असफलता के घन। आशा आलोकित करती मेरे जीवन को प्रतिक्षण है स्वर्ण सूत्र से वलित मेरी असफलता के घन। आशा आलोकित करती है मेरे जीवन में आशा हमेशा प्रकाशित रहती है। मैं अपने जीवन को आशा और उम्मीद के साथ जीना चाहती हूँ, ठीक है। मेरे जीवन में हमेशा आशा आलोकित रहती है, जो मेरे जीवन को प्रतिक्षण हर समय एक आशा उम्मीद से भरी रहती है। और है स्वर्ण सूत्र से वलित मतलब सोने का धागा से भी लिपटा हुआ मेरा ये जीवन है। मैं असफलता के घर में कभी असफल नहीं होती हूँ किसी भी चीज़ में, ठीक है। मेरा जीवन जो है वो सोने के धागे से मतलब खुशी से भरा हुआ है। मैं हमेशा खुश उत्साह से भरी रहती हूँ और लिपटी रहती हूँ। मेरा जीवन में कभी असफलता नहीं आता, ठीक है। मैंने कभी असफलता नहीं देखा। सुख भरे सुनहले बादल रहते हैं मुझको घेरे, विश्वास प्रेम साहस है जीवन के साथी मेरे। सुख भरे सुनहले बादल रहते हैं मुझको घेरे, विश्वास प्रेम साहस है जीवन के साथी मेरे। कह यहाँ पर पवित्री कह रही है कि सुख भरे सुनहरे मेरे जीवन में सुख भरे सुनहरे बादल हमेशा रहते, मुझे घेरे रहते हैं। सुख और खुशी मेरे जीवन में हमेशा घिरे रहते, क्योंकि मैंने अपने दोस्त, जीवन के दोस्त को विश्वास, प्रेम और साहस को अपने जीवन का साथी बनाया है, जिसके कारण मैं, मेरे पास विश्वास है, प्रेम है और साहस है। इन तीनों ने मेरा दोस्त है, इनको लेकर मैं अपने जीवन में चलती हूँ और इसलिए मैं कभी दुखी नहीं होती हूँ, हमेशा खुश रहती हूँ। बहुत ही अच्छा कविता है, आप लोग सुनिए, आप लोग को भी ये सुनकर अच्छा लगेगा। देखिए अब इस कविता से हमें क्या शिक्षा मिलती है। सुख और दुख मन के विकल्प है। सुख और दुख जो होता है आपके मन के भीतर का है। आप अगर मन से खुश है तो आप हमेशा खुशी रहिएगा, लेकिन अगर आप मन में दुखी सोचिएगा, दुख ये मेरे से नहीं हो रहा, दुखी है, तो दुख रहिएगा। सुख और दुख मन के विकल्प है। दुख भी आता है तो खुश रहिए मन से, मन से खुश रहिएगा, ठीक है मैं ऐसे भी कर लूँगी, ये ठीक हो जाएगा, तो आप खुशी रहिएगा, ठीक है। सुख और दुख मन से, मन के विकल्प है, मन के अंदर से आपको सुख और दुख को जानना है, ठीक है। आप हमेशा सुख रहिएगा तो सुखी रहेगा, मन से खुश रहिएगा तो आप सुख रहिएगा। तो बच्चों आप लोग घरों में कविता को एक बार पढ़िएगा तो अच्छी तरह से आप लोग को ये समझ में आ जाएगा।
और आपको ये जो यहाँ पर आप इस चैप्टर का जो शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं पेज नंबर फिफ्टी नाइन में, उसे आप लोग आपकी हिंदी कॉपी में लिख लीजिएगा और प्रश्न उत्तर आप लोग को लिख के दे दिया जाएगा और जो होमवर्क है वो भी आप लोग को भेज दिया जाएगा। आप लोग ये सर सारे कार्य करके मुझे भेज दीजिएगा। Thank you students.